फेस स्टीम लेने से त्वचा को ढेर सारे फायदे मिलते हैं। चेहरे पर भाप लेने का चलन रोमन और यूनानियों को समय से चली आ रही है। इससे स्किन को ऑक्सीजन मिलता है और स्किन हेल्दी रहती है। हालांकि कुछ लोग गलत तरीके से स्टीम ले लेते हैं, जिससे त्वचा को फायदे की जगह नुकसान हो जाता है। ऐसे में आज हम आपको फेस स्टीम लेने का सही तरीका, सही वक्त और इसके फायदे बता रहे हैं। आइए जानते हैं इस बारे में विस्तार से। क्या है फेस स्टीम लेने का सही वक्त? ज़्यादा फायदा लेने के चलते कुछ लोग होते हैं जो हर रोज़ स्टीम लेते हैं, लेकिन ऐसा करने से नुकसान हो सकता है। इससे त्वचा के रोम छिद्र खुले रह जाएंगे। आप महीने में दो से तीन बार स्टीम ले सकते हैं। स्टीम लेने से पहले चेहरे को साफ करना जरूरी है। स्टीम लेने के लिए पाँच से दस मिनट का वक्त काफ़ी है। स्टीम लेने के बाद चेहरों को पेट ड्राई पर हमेशा मॉइस्चराइज करना चाहिए। अगर आपकी त्वचा सेंसिटिव है या मुहासे से भरी या ड्राई हो तो आपको स्टीम नहीं लेना चाहिए। स्टीम लेने का प्रोसेस जानिए। स्टीम लेने के लिए आप एक बड़े कटोर में गर्म पानी ले लीजिए। आपको एक तौलिया भी ज़रूरत होगी। सबसे पहले अपना चेहरा साफ कर लीजिए। गर्म पानी में अपने फेस के हिसाब से कोई भी एसेंशियल ऑयल मिला सकते हैं। सर के ऊपर तौलिया ओढ़ ले। स्टीम केवल आपके चेहरे पर आना चाहिए। अब चेहरे को गर्म पानी के ऊपर झुकाए। पाँच से दस मिनट तक भाप ले। इस दौरान आंखों को बंद रखें। ध्यान रहे कि चेहरे को पानी के ज़्यादा नज़दीक लेकर नहीं जाना है, इससे आपका चेहरा जल सकता है। चेहरे को स्टीम देने के बाद मॉइस्चराइजिंग क्रीम या एलोवेरा जेल जरूर लगाइए। स्टीम लेने के फ़ायदे जान लीजिए। नंबर एक, स्टीम लेने से चेहरे की थकान दूर होती है, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ावा मिलता है, इससे चेहरे के पोर्स खुलते हैं। नंबर दो, ब्लैक हेड से छुटकारा मिलता है। इससे ब्लैक हेड सॉफ्ट हो जाते हैं, जिसके बाद आसानी से निकल जाते हैं। नंबर तीन, डेड स्किन सेल्स बाहर निकल जाते हैं और आपकी त्वचा ग्लो करती है। नंबर चार, भाप लेने से चेहरे में ऑक्सीजन पहुंचता है, आपकी त्वचा खुलकर सांस ले पाती है और अंदर से हेल्दी बनती है। नंबर पाँच, स्टीम लेने से पिंपल की समस्या भी दूर हो सकती है, क्योंकि जब आपके चेहरे पर गंदगी रहती है तो ये पोर्स ब्लॉक करती है, जिस वजह से पिंपल की दिक्कत हो सकती है। नंबर छः, स्टीम लेने से डार्क सर्कल की समस्या भी दूर होती है।